स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एटू बीटू इस्टडी पर दोस्तों पिशली वीडियो में हमने आपको यूपी पॉली टेकनिक एंटेस एकजाम 2022 ग्रूप एक चात्रों के लिए जो 2022 में पेपर कंडट कराये गया था जीकब के दरा आउनलाइन एक्जामिनेशन का जो पेपर था वही सेम पेपर हमने आपको सॉल करा दिया था पार्ट बन में हमने आपको 50 क्वेश्चन जो है वो आल्रेडी सॉल करा दिया था यानि पुरे पेपर को आपको दिखा भी दिया था आज वीडियो में हम 51 से ले कर के 100 तक कि जितने भी क्वेश्चन पेपर में प्रस्ठन पूछेगए थे वो आज हम आपको दिखाने वाले हैं गोर चोड़بلए करानेवाले है इसमें जो समय न लेते वे चलिए स्टार्ट करते हैं जैसा कि क्यावन नमर क्वेशन आप देख सकते हैं जब एक काच की छड़को समान अपवरतांक वाले द्रव में डुबाई जाता है तब छिद्र क्या होगा तो वह नहीं दिखाई देगा अफसन नमर 20 का बिल्कुल करेक्ट एंसर ह होंगे दोस्तों अगला जो क्वेशन है वह बल इंटू इस्थापन का एसाई मात रख्या है तो इसका जो आफसन नमर डी है वो होगा करेक्ट एंसर क्वेशन आपको दोनों ही लाउंगरी में दिख रहे होंगे और अकर आपको नहीं हो तो आप वीडियो को जूम भी कर सक करते हैं दित्य लोलक की अवर्थी कितनी होती है तो यह क्वेशन जो है वह काफी बार पूछा गया है प्रिविए शेर क्वेशन पेपर में भी तो दित्य लोलक का जो आवर्थी होती है वह होती है 0.5 हर्ट अगला आपका चवन नमबर क्वेशन है कि 10700.20 में सार्थक अं है और सातों में कुछ न कुछ अंक लिखे हुए है अगर यह आपका 10700.00 पॉइंट के बाद आपका अगर 00 होता तो यह आपके सार्थक अंक नहीं कहलाता पर यह अगर 20 लिखा हुआ है तो यह आपका सार्थक अंक कहलाएगा तो उमीद आपको थोड़ा बहुत क्लियर हो आओगा और जार जानकारी के लिए आप हमारी प्रिलिष्ट में जाएं और हमने प्रिविएस एर के बहुत सारी क्वेशन पर भी सौल करा रखे हैं उन्हें जरूर देख लें देखिए 55 क्या कहा रहा है कि एक कड़ वित्ती पत पर गती कर रहा है यदि कड़ घुमने का व एक तालक यह है एक तालक यह है जब दोनों में एक जिसा में धरा प्रवाइत हो रही है न तो यह जो तार होंगे दोनों उपन नीचे दोनों ही वायर एक दुसरे को आकर्शित करेंगे यानि दोनों के बीश में जो है चूंबकी छेत्र दिमान हो जाएगा और दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे यानि एक दूसरे के पास आने का प्रयास करेंगे अगला कुशन दिख लेते हैं नेक्स कुश्चन आपका है बारह ओम प्रत्रोद के तार क्यों खीचकर उसकी लंबाई तीन गुना कर दियाती है तो अंतिम प्रत्रोद क्या हो जाएगा उन् देख लेते हैं दोस्तों अगला कुशन है कि 20 cm फोकस दूरी का एक आउतर लेंस है जो की 50 cm फोकस दूरी वाले दोस्तों इसका जो करेक्ट एंसर होगा वो होगा आपका माइनस के 9D ठीक है अगला कुश्चन है एक स्कूल गेज की चूड़ी की पीच 0.5 mm है यदि गेज के वित्ती पैमाने पर 50 भाग बने हो तो इस कूड़ी का अलपत मांग क्या होगा तो वह होगा 0.01 mm यानी मिली मीटर दोस्तों यह सब क्वेश्चन आप यह नहीं कह सकते कि यह सब क्वेश्चन नहीं आएंगे एक्जाम में या फिर सब क्वेश्चन काफी हार्ड है यह सब क क्वेश्चन को यसकीप नहीं करिएगा यूख्य हर को इस चारं है अगर आपने गलती भी कर दिया गलती से भी यह आपने गल्ती कर दि तो आसे ऐग जो बहुत की साथ पब करने के लिए यह पता हो यह तो सेलसियस अपमान बटा 9, यह Celsius और Fahrenheit के बीच में मैं संबंद बता रहा हूँ, अगर आप Kelvin के बीच में भी संबंद देखना चाहते हैं, तो आपने बुक में देख लिजेगा, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, देखिए अगला जो question है, किलो वाट घंटा किसका मात रख है, तो किलो देख सकते हैं, इसका जो correct answer है, वह होगा tan theta, अगला question देख लेते हैं, निम निम में से कौन सी घटना, ध्वानी तरंगों के लिए संबंभव नहीं है, तो ध्रुवड जो है, यह ध्वानी तरंगों के लिए संबंभव नहीं है, अगला question है, जब कोई आपरवर्दीत, प् चलिए आगे देख लेते हैं, next question क्या है, कि सर रोलक के गोले का द्रवमान बढ़ा कर चार गुना कर दिया जाए, तो अवर्द काल क्या हो जाएगा, तो वही रहेगा, सेमेन बना रहेगा, ठीक है, समान बना रहेगा, दोस्तों यह question paper जो है, यह part 2 video है, अगर आपने part 1 में एक से क्याओन, sorry, एक से लेके 50 तक की question जो की mathematics के most important question थे, अगर आपने उन्हों नहीं देखा है, तो इसी video के discussion में चले जाएगे, या फिर इसी video के playlist में चले जाएगे, आप उस video को भी जरूर से देख लेए, अगर आपका अच्छा खासा comment रहा, ठीक है, तो अगर आप सभ के केंद्र पर इस्थित होता है, 6 ओम प्रतिरोत की एकतार को 12 बोल्ट की battery से जुड़ा जाता है, प्रतिरोत दोरा 10 सेकेंड में बे उर्जा क्या होगा, दोस्तों ये question काफी important है, और इस type का question जो है न, आप previous कोई भी question पे पर उठाएक देख लीजिए, एक question तो इस type का दाता है, बल्ब के द्वारा ब्यव उर्जा क्या होगी, सकती क्या होगी, आपको P गयाद करना है, तो भोगा 25 वाट, दोस्तों आपको P बराबर दिया हूआ है कितना, 100 वाट, उसके बाद भीज क्वल्ट अपको दिया है 220 बोल्ट, और आपको यहाँ पे दिया हूआ है, ब० ऌटन Holz ऐकोड़ प्र आपको सर्थेएज़ करने है तो यहां पे आपको पी दिया हुआ है भी दिया हुआ है पी ग् b kimmy निकाल लेजिए पी-वी कि मतसे इसके मदद सर्मीत जैर्द आप आई निकाल लेजी स क्या होगा क्योंकि अपनी फ्रमुला एक सुना होगा या फिर आप जानते होंगे तो होता है P is called to V into I होता है तो अगर इसमें आप I कामान निकलना चाहिए तो I is called to आपका हो जाएगा P by V होगा बिल्कुल होगा P is called to V I होता है तो I is called to P by V हो जाएगा तो P कामान कितना है 100 वाट और B कमान आपका है 220 इसे आप solve करेंगे तो एक जिरो से एक जिरो कैंसिट आउट हो जाएगा 10 बटा 22 ठीक है 10 बटा बाइट से रखते हैं क्या आया आपका 10 बटा 22 यह आपका I कमान आया है और आप जानते हैं आपके दिया हुआ है 110 बोल्ट B कमान 20 को एक सो दस बोल्ट यह आपको P कमान गयात करना है तो उसी सेम फार्मूले से P कमान आपका 110 बोल्ट और I कमान 10 बटा 22 इसे को solve कर दिजे देखिए जब इसे आप काटेंगे देखिए उपर नीचे तो जब इग्यार से काटेंगे तो इसे काटेंगे तो दो पांच के दस और यहाँ पर दस पांचे पचास इतना आएगा पचास आपका आएगा पर यहां पर प्रस्ट ना कर पढ़ेंगे तो आपको पुछा गया है तो इसका जो करेक्ट एंसर होगा न वह आपका हो जाएगा पचास वाट आपसा नमबर 6 का करेक्ट एंसर होगा दोस्तों जो पचीस वाट इसमें लगाया हुआ है यह करेक्ट एंसर नहीं है अगरा क्वेश्टन देख लिजिए क्वेश्टन नमबर 21 है गुति तुरण को जी से प्रशित करते हैं यदि एच उचाई है तो टू जी एच इंडरूट का वीमिय सुत्र क्या होगा तो वीमिय सुत्र अगर आपको बिल्कुल भी ग्याद करना नहीं आता है तो हमारी एक यह special वीडियो बनाई गई है जो कि उनली वीमिय सुत्र के लिए है तो अगर आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो वीमिय सुत्र से आपका एक भी question नहीं चुटेगा इसकी मैं guarantee लेता हूँ आप किसी भी बहुत इग्राशी का वीमिय सुत्र यानि वीमा चुटकियों मे ग्याद कर पाएंगे अगर आप वीडियो देख लेते हैं तो उस वीडियो को आप चैनल पर विजिट करें और आपको सबसे पहले होम वाले आइकन पर ही होम वाले बटन पर ही नीचे आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा और हो सकता है हम आपको इस वीडियो के description में उसे देने का प्रियास करेंगे सरवत्तिक गुत्तव कर्षण नेतां का ऐसाई मत्रक क्या होता है सरवत्तिक गुत्तव कर्षण नेतां का बार बार पूछे है वाला प्रस्ण है यह तो इसका मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्कॉार पर किलोग्राम स्कॉार ठीक है चलिए अधीक प्रकुर्णन किस रंका होता है, तो वह होता है, आपके लाल रंका, यह आपको याद रखना है, ठीक है, उसी परकार अगला कौशन आपका 74 नम्बर है, और यहाँ पे 75 नम्बर आप दे सकते हैं, इसके बाद है, आपका ट्राइड का नियम लागू होता है, तो यह ल एक जाओगी जिसके अभगटन में प्राप्त काला कार्बन प्रिंटर की स्याही बनाने में प्रयुक्त होता है तो वह कराता है आपका कार्बन टेट्राकॉराइड ठीक है उसी परकार आगे दिखेंगे अगर आप तो क्वेशन नंबर आपका 79 आ गया है टेट्रो की संख्या कितनी है तो वह आपकी 8 है आपसा नंबर ह का करेक्टर नंसर होगा ठीक है उसी परकार जैसे दोस्तों यहां पे थोड़ा समया पो सुझा देना चाहता हूं C5H11CL के संभावित सनरचनात्मक सुत्रों के संक्या सनरचनात्मक ठीक है तो आप जानते हैं C2H5OH जो है यह है आपका एथिललक्वार का सुत्र पर कहीं-कहीं आपने देखा होगा CH2CH3OH यह भी आपने देखा होगा लिखा हुआ ठीक है यह इसी का ही रूप है पर इसे तोड़ कर लिखा गया है तो यह इसका एक प्रकार का संरचनात्मक सुत्र हुआ ठीक है संरचनात्मक यह बोलने में थुड़ी दिक्कत हो रही है देखिए परमसुन ने दाब प्राप्त किया जा सकता है माइनस 273 यानि 273 डिग्री सेंटिगेट पर हम परमता प्राप्त किया सकते हैं यह भी कर सकते हैं निमन में कौन कीट ना सकते नहीं है तो दोस्तों डिडिटी यानि डाइक्लोर डाइफिनाईल ट्राइक्लोर एथिन ठीक है डिडिटी यह कपी इंपॉर्टेंट है इसका नाम भी आपको फूल फाम भी पूछ लेता है तो डाइक्लो डाइफिनाइल ट्राइक्लोर एथिन याद रखिएगा ठीक है बी-एच्सी माला यह सब ही आपके से कीट ना सक है माला यह नाम ही सुना होगा पर दोस्तों यह सरफसील है न यह इसमें से अलग है तो इसलिए वह correct answer भी हो जाएगा देखिए star बहुलक है starch तो यह glucose और fructose दोनों का ही बहुलक है plastic क्या है तो plastic एक प्रगार का बहुलक है आप जानते होंगे अच्छे पढ़े होंगे आपने high school में पढ़ा होगा प्रोटानों की संक्यकाल आता है तो इसका option number a हो जाएगा correct answer अगला question है निम्ना विक्रिया अगला question है अपका 88 number धातुमों को काटने जथा जोडने वाला hydrocarbon है तो c2h2 यह hydrocarbon है अगला question है स्रिंखला अभिक्रिया को नियंतित करने के लिए मंदक के रूप में प्रयोक्त किया जाता है कौन सा तो वह oxygen का प्रयोक किया जाता है मंदन के रूप में कहां पर स्रिंखला अभिक्रिया को नियंतित करने में गलित NaCl में विद्धुधरा प्रवाइद होती है तो वह मुक्त आयनों के करण ठीक है क्योंकि गलित अवस्था में इसलिए मुक्त आयनों के करण NaCl विद्धुधरा प्रवाइद करता है ठीक है जिसको कहते है सोडियम क्लोराइड और दोस्तों अगर वही ठोसन पूछता तो आप लगाते क्या इलेक्ट्रानों कर वह भी मुक्त इलेक्ट्रानों कर ठीक है आगे है आपका एक पदात जो असुद्या दूर करने के लिए आयसक में मिला जाता है क्या कहलता है वह कहलता है आपका गालक ठीक है वातावरण में ओजोन च्छरड का मुख्य कार क्या है वातावरण में ओजो coal फ्लोरो-फ्लोरो कार्बन ठीक है जो कि आयगे रिफ्रीज葉र होते हैं यानी घरोभरों में जूज आफ विट्रोल इज ठीक है तो इसका करेक्ट एंसर है S2S207 आगे देख लेते हैं क्वेस्चन आपका है यहाँ पर 94 नंबर क्वेस्चन आप देख लीजेगा 95 है आपका और 96 नंबर क्वेस्चन ठीक है सभी क्वेस्चन को आप इसकी इंसाड़ भी ले सकते हैं उसी परकार 97 नंबर क्वेस्चन है भंजन प्रशित करते हैं तो एलकिन उसी परकार 98 नंबर क्वेस्चन है कि फ्लैस बल्ब का तार बना होता है तो वह Mg यानि मैगनेसियम का बना होता है फ्लैस बल्ब क्या होता है तो इसके बारे में हम आपको बता देंगे नेक्स टुडि जी आबंद है तो वो है आपका HCL हाइड्रो क्लोरी कमल जो है वो सबसे प्रबल सहसन्योजी बंद बनाता है ठीक है तो यहाँ पे आपसे नंबर 10 का करेक्ट एंसर हो जाएगा अगर आपको HCL न दिया होता तो उस कंडिशन में आप NACL लगाते ठीक है दोस्तों आखरी क्व की इस वीडियो का आखरी प्रस्न भी होगा क्योंकि जो सौन नंबर क्वेशन था वो हम स्क्रीन सॉट लेने में उसमें कोई दिक्कत आ गई इसलिए हम स्क्रीन सॉट नहीं ले पाए क्योंकि पेपर आनलाइन मोड में कंड़क्ट करा गया था तो हमने चेक करते समय स्कूइब फ्रस्ट हैं ऐसलिए मोडियो एक प्लाइस का रहा है कि अगर आपको इसका पूरा साल्यूट वीड वीडियो यानि शौलियो के साथ कंप्रीट वीडियो आपको एक प्लेलिस्ट बना कर थे गे और आपको हर एक और यहा सं में आ जाया और उस टाइप का अगर दूसरा question को यह आ जाए ना तो आप उसे चुटकियों में solve भी कर पाएं तो आपको आज की यह class कैसी लगे हमें comment section में जरूर बता है जिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लें वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें